जैहिन दोस्तों, स्वागत आप सभी का एक बार फिर से Study with Rahul UK के प्लेटफॉर्म में दोस्तों हम चचा कर रहे थे पितोरागर जनपत के बाले में बेसिक चीजे हम पढ़ चुके हैं कि पितोरागर जनपत की स्थापना 24 फरवरी 1960 स्पीको होती है इसके साथ साथ उत्राखन के दो अन्य जनपतों की भी स्थापना होती है उत्तरकासी एवं चमोली की जो की कब होती है 24 फरवरी 1960 स्पीको यदि बात करें पितोरागर जनपत की तो ये अल्मोडा और भारत, चीन, नेपाल सीमाज से अलग करके बनाया गया है पितोरागर जनपत वहीं बात करें दोस्तों पितोरागर के प्ताची नामों की तो सोरचित इसको कहा जाता था प्ताची में साथी साथ पितोरगर पठारी गर या कह सकते हैं जोहरी घाटी के नाम से जोहर घाटी के नाम से भी जाना जाता था पिथोरागड को बात करें इसके हम उपनाम मुखी जो उपनाम है यहां पर इसके मीनी कस्मीर छोटा कस्मीर छोटा कैलास या ओम परवत तो यह उपनाम है पिथोरागड जनपत के अब बात आती है दोस्तो पितोरगड़ नाम किस ने दिया तो यहाँ पर अलग-假bird अलग-अलग तर्क दिये गये कई इतिहासकार कहते हैं कि यहाँ पर कतियरियों की एक राजा थे, राए पिठोरा, उन्हों ने यहाँ पर अपने नाम से एक किल्य का निर्मार किया, जो की बाद में संपून पिठोरागड के नाम से जाना गया, वो किल्या तो उनिस सो अठावन में ध्वस्त हो गया है, लेकिन कहा जाता है कि आज भी वहाँ पर पित्वरागड बालिका इंटर कॉलेज है अब यहां पर एक और इतिहासकार कह सकते हैं दोस्तों क्योंकि इन्हों ने इतिहासकार इतिहास लिखा है उत्राकन की इतिहास के बारे में जानकारे दी वैसे पेसे से तो हैं कीट वेग्यानिक आप समझ गये होंगे कि मैं बात कर छेटर है पित्वरागड की सपर पुरू गुसाइन की है पिरू गुसाइएं कौन था चंद राजाओं का एक सामनत था दीन था उसने पित्वरागड जन्पत की स्थापना किह किसंने पिरू गुसाइं ने एकिंसन की अनुसार उसर तो यह था नेपाल एंड चीन तिब्बत अब वर्तमान में चीन अधिकार की तरी में आता है इसलिए हम कह सकते हैं चीन और नेपाल वहीं बात करें इसकी जो आंतरिक सीमा है अथात्रिक का मतलब है दोस्तों जो कि अंदर की जन्पदों से सीमा तो कौन-कौन से चमोरी है बागी सर पिठोरागाड जन्पत की जन्संक्या जन्संक्या दोस्तों यहां पर पिठोरागाड जन्पत की 4,83,449 दोस्तों पिछले लाक्चर में मैंने आपको बाइल मिस्तिक पिठोरागाड जन्पत की जन्संक्या थोड़ा गलर बता दी थी जो मैंने वहां पर जन्संक्या 4,83,449 वहीं बात करें इसका छेतरफल तो पिथोरागड जन्पत का छेतरफल 7,090 स्क्वाइर किलोमेटर या वर्वे किलोमेटर कह सकते हैं चेतरफल की दृष्टी तीसरा सब्से बड़ा जन्पत है पिथोरागड सबसे बड़ा जन्पत कौन सा उत्राखंड का यह चेतरफल ऑठवी अच्च्वाइर किलोमेटर जो कि हम अच्छे से पढ़ चुके है तो 68 यहां पर जन घनता है पिठोरागड जनपत का तो चलिए दोस्तों basic structure हो चुका है पिठोरागड का जो कि हम अच्छे से पढ़ चुके हैं और I hope आप सभी ने अच्छे से note भी कर लिए होंगे दोस्तों यह सारे point या इससे पिछले lecture के point तो चलिए सबसे पहले बात करते ह आपर पिठोरागर जन पर की गुफाईं कौनपों सी गुफाएं हैं क्लिक करना है दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं स्वधंอ मिभ्वा सुमेर्व घर्म जाली घुफा मिलेशन गुफा पाको और ऊड़यार। पाको के नाम से यहाँ पर एक क्या है तैसिल भी है शिव गुफा, सैलेशर गुफा, मुक्पेशर गुफा, छेनी गुफा, ये है दोस्तों मुन्सारी चेत्र में, राजारानी गुफा, पाताल भूनेशर गुफा, अब देखे एक पारिपेट कर लेते हैं, स्वधर्म धर्म जाली गुफा, कमलेशर गुफा, पाको उडियार, सिव गुफा, सैलेशर गुफा, मुक्पेशर गुफा, छेनी गुफा, राजारानी गुफा और पाताल भूनेशर गुफा, दोस्तों पाताल भूनेशर गुफा की तुलना माराष्ट की ऐलोरा गुफाओं से भी क उनके समान माना जाता है क्योंकि यहां पर माना जाता है कि 33 करोड़ देवी देवताओं का निवास है 33 करोड़ देवी देवताओं का निवास तो पातान भूने से गुफा की तुनना किस से की जाती है माराश्ट की एलोरा गुफा से की जाती है ठीक है कि माना जाता है 33 करोड देवी देता यहां पर निवास करते हैं तो यह थे यहां के प्रामुक गुफाएं क्वेस्टन किस प्रकार बनता है एक्जाम में कि निम्न लिखित में से कौन सी गुफा पिछोरागड जन्पज में नहीं है तीर इन में से दे देगा सी गुफा, सारेशोय गुफा, मुक्टेशर गुफा और एक अन्य गुफा पूछ लेगा लाको उडियार तो वहाँ पर आंजर क्या हो जाएगा लाको उडियार तो ध्यान लखना दोस्तों गुफाएंड एक्जामिनल पूछता है अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर पिथोरागर जन्पत की प्रमुक बूग्याल किसकी बूग्यालों के बारे में सबसे पहले बात आती है छिपला केदार बूग्याल किसकी छिपला कोट बूग्याल चिपला किरा दोस्तों मंदिर है कि थोरा गड़ जन पदने और मेला भी लगता है वहाँ पर पहला बुग्याल, छिपला कोट बुग्याल, लड़ी पांगती बुग्याल, रुई बुग्याल, काला मुली बुग्याल, धनिया बुग्याल, राता पाने बुग्याल, रहाली बुग्याल, गयाधारवा वनिक बुग्याल, ठाला बुग्याल और बरम बुग्याल कौन-कौन से बुग्याल है, पिथोरागर जनपद में, छिपला कोड बुग्याल, लड़ी पांगती बुग्याल, रुई बुग्याल, धनिया बुग्याल, राता पाणी बुग्याल, रहाली बुग्याल, गैधार ववनिक बुग्याल, ठाला बुग्याल और बरम बुग्या क्यार्षन किस प्रकार बनेंगे , मैं बता चुका हूँ , कि निमननेकित SECONEE मेंने से कौन सा बुघयाल , कहा बने है , पिथोराइजनपद में नहीं ही , या है , तिन अनिय बुघयाल होंगे , और एक इनमें से तो हो जाएगा , यदि पूच था से कौन सा बहुघया पिठोरागर जन्पद में इस्तित नहीं है तो यहां से देगा आप्शन रादा पानी रहा दी गयाधार और एक अन्य बुग्याल देगा आपको बेदनी बुग्याल कहां पर है चमुले जन्पद में और उतराखन के छेतेफल के दृष्टी से सबसा बड़ा बुग्याल कौ प्रमुक जल्परपात जल्परपात को कहते है वाटरफॉल या जर्णा गडवाली की बात कहते हूं गडवाली में छाड़ा कहते है चाड़ा जब पानी उपर से गिरता है तो क्या कहते है उसको छाड़ा कहते है गडवाली बात समय तो हम बात करते हैं यहां पर जल्परप के प्रवकर जल्प्रपात सबसे पहले बात करते हैं दोस्तु विर्थी जल्प्रपात कापर है मुंशारी में और 400 feet की उचाएसी घ TEACHता है कौनसा ये gorgeous वी जो की मुंशारी में इस्त्त इन्हें दो गरुरन्य लपर पाद यह बेरी नाग वहां पर ब्लॉक है और ब्लॉक सामेaiser तायसिल भी है तो बेरी नाग में कॉंचा है गरुर जलॉपर पाध दूस्तों मैंने आपको बता था कि बेरी नाग झील जम्मु कस्विर की फैमस जील है उसके जो बगल में जील है यानि बेरी नाग जील है जम्मु कस्मीर में उसके बगल में एक जील है सेसनाग वहां से जीलन नदी का उद्गम होता है जो की सिंदो नदी की सायक नदी है और जीलन नदी पर तुलबुल बांध परियोजना बनाए गई है तो यह इस नाग्जीर भी है जहां से पुदहन नदि का उत्गम होता है और पॉइंकर से छानचा जलन होगा जल वाटरफॉल जब पानी अताजी ऊचाए शी नीची गरता है तो उसको कड़वालई भात समय कहता है चाड़ा, उत्राखन के इतिहास में दोस्तों, उत्राखन के इतिहास हो या जीकी हो, सारे गडवाली वर्ड जुड़े होगे, कुमावनी एवं गडवाली सब्द ही जुड़े हैं, उनसे ही हमें अर्थ निकालने होते हैं, और गडवाली हम लोग अच्छे से जानते हैं, जो भूरमुनी जन्न या जलप्रापात कहा पर है यह भी पिथवरागण जन्पद में है इसके बाद बात करते हैं दोस्तो यह पर प्रमुगाटियों की किसकी प्रमुगाटियां? पिथोरागड जनपत की प्रमुक घाटिया सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों ब्यास घाटी कहाँ पर है पिथोरागड जनपत नहीं है ब्यास घाटी, नेक्स सोर घाटी, जोहर घाटी जोकी प्राची नाम भी है पिथोरागड जनपत के कौन-कौन से सोर घाटी और जोहर घाटी नेक्ष दार्मा घाटी और उसके बाद चौंदस घाटी तो ये पाच घाटिया हैं जो कि आपको याद रखनी है अब बाद करते हैं दोस्तों पिथोरागड एवं चमोली के प्रमुक दर्रे दर्रे दोस्तों हम चमोली जिन पर जब पढ़ रहे थे तो वहाँ पर भी डिस्कस कर चुके हैं कि चार दर्रे हैं यहाँ पर इसके बीच पिथोरागड एवं चमोली के बीच जो कि एक्जाम की द चीन के बीच इसती दर्रे हो या पिथोरागड चीन के बीच दर्रे हो या चमोली बागिसर के बीच दर्रे हो या चमोली और चीन के बीच दर्रे हो तो हम बात करते हैं दोस्तों यहां पर चमोली एवं पिथोरागड के बीच प्रामुक दर्रे सबसे पहला दर्रे है दोस्तो बारा होती, किस किस के बीच है, पिथोरागड एवं चमोली के बीच है, बारा होती दर्रा, उसके बाद है मार्च योग, कौन सा दर्रा, मार्च योग, जो कि किस के बीच है, ये भी दोस्तों पिथोरागड एवं चमोली जनपत के बीच है, अब है नेक्स, लातु धुरा, ल आप लास्ट है इसमें सुन्दर धूंगा सुन्दर धूंगा सॉरी दोस्तों टोपी धूरा लातु धूंगा और टोपी धूरा दर रहा है इसके बीच पिथोरागड एवं चमोली के बीच तो ये चार इप्पोर्टेंट दर्रे हैं जो कि आपको याद रखनें एक्जामिनर पूछ सकता है कि निम्लिकित में से कौन सा दर्रा चमोल एवं पिथोरागड के बीच है आपको अलग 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 दर्रे दे जाएंगी सान कुछला धांगला या ड्यांगला कह सकते है या स सिकंट दर्रा और एक आपसर में दे दिया मार्च योग तो आंतर क्या हो जाएगा मार्च योग दर्रा है इसके बीच पिथोरागड एवं चमोली जनपत के बीच वहीं बागेश और चमोली जनपत के बीच के बात करें तो कौन सा दर्रा है सुंदर धूंगा दर्रा है बा इंपोर्टेंट भी हैं आपको सारे पढ़ने हैं तो ये होगे चार इंपोर्टेंट दर्रे चमोली एवं पिथोरागड के बीज अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर पिथोरागड जनपत के प्रमुक परवत यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं किसके बारे में परवतों के बारे में अभी तक हम गुफाओं के बारे में डिस्कस कर चुके हैं कौन-कौन सी गुफा हैं कहां पर पितौरागड जन्पद में तो चली दोस्तों अब बात करते हैं यहां पर प्रमुक परवत परवत आपको पता है किसे कहते हैं दोस्तों धरातल से उपर उती हुई चो उत्राखन की सबसे उची चोटी कौन सी है नंदा देवी पस्तिम इसकी उचाई कितनी है दोस्तों नंदा देवी पस्तिम की उचाई कितनी है 7817 है किसकी नंदा देवी पस्तिम की उचाई जो कि उत्राखन के उत्राखन की सबसे उची चोटी है अब बात करते हैं दोस्तों पिठोरागर जन्पत के प्रमुख परवर तो सबसे पहले बात करते हैं पंचा चूली परवर पंचा चूली परवर इसकी उचाहे दोस्तों 6904 किसकी पंचा चूली परवर के उचाहे हैं 6904 मेटर और यहें दोस्तों गोरी गंगा और धॉली गंगा नजी के बीच यहां पर परनी धॉली गंगा ऑगी तो गंगा और धॉली गंगा कौन सी पूर्वी धौली गंगा के बीच है कौन सा दोस्तों पंचा चोली परवत जिसकी उचाई कितनी है 6904 मीटर आपको ध्यान रख्षान दोस्तों पंचा चोली गोरी वा धौली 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 गंगा नदी के बीच इसकी था उचाई कितनी है 6904 मीटर है दोस्तों पंचा चोली परवत की उचाय नेक्स बात करते हैं नंदा कोट परवत इसकी उचाय दोस्तों 6800 परवत जानते हैं नंदा खाड नंदा खाड कहा पर है ये है दोस्तों बादेशवर में नंदा खाड कहा पर है बादेशवर तो ध्यान लखना कंगूस मत होना नंदा कोड कहा पर है नंदा कोड है पिथोरागड और चमोले की सेमा पर और नंदा खाट कहाँ पर है बाद वेशर जन्पद में वहीं बात करते हैं नेक्स तारा पहाड एक और इंपोर्टन है तारा पहाड ये खापर है ये भी पितोरागड जन्पद में इस्तित है अब बात करते हैं नेक्स्ट बेटुली धार परवत कौनसा बेटुली धार परवत ये कहाँ पर है दोस्तों ये है आपके मुंस्यारी में कहाँ पर मुंस्यारी जो कि आपके एक ब्लॉक है तो मुंस्यारी में कौनसा दोस्तों बेटुली धार परवत अब बात करते हैं दोस्तों हर देव चोटी, हर देवल या हर देव चोटी की बात करते हैं इसकी उचाहे दोस्तों 7151 मीटर, हर देव चोटी की उचाहे कितनी है? 7151 मीटर और कुमाओं की सबसे उची चोटी गॉंजी है हर देव चोटी जो की पिठोरागर जन पदने नेक्स बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर लंकेश्वर लंकेश्वर पहाड या कैसे पेश कुछ सैलेश्वर पहाड लंकिश्वर परवद या पार कह सकते हैं नच यह दोस्तों म्रिंग तुंग परवद कहा पर है कहा पर है यह भी आपते पिथोरागळ जनपाद में है निर्इंग तुंग परवत नेट्स बात करते हैं दोस्तों यहां के पीक पॉइंट की पीक पॉइंट का मतलब क्या होता है दोस्तों पीक पॉइंट का मिनिम होता है कि जो परवत से थोड़ा नीचे हो मालब परवा चोड़ी से पुड़ा नीचे हो उसे कहते हैं पीग पॉइंट तो सबसे पहले लिख लेता हैं आपर पीग पॉइंट सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर पीक पॉइंट की तो पीक पॉइंट में सबसे पहले लिखते हैं खुलिया टॉप कौनसा खुलिया टॉप खुलिया टॉप यह कहाँ पर है यह है दोस्तों मुंस्यारी कहाँ पर मुंच्यारी में है खुलिया टॉप और यहाँ पर ट्रैकिंग की जाती है ट्रैकिंग इस्तर माना जाता है किसको खुलिया टॉप को और खुलिया टॉप कहाँ पर है मुंच्यारी पिठोरा गड़ में नेक्स बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर चौदरी चोटी और चौदरा चौटी यह भी कहां पर है यह भी आपकी पिखोरा गड़ में नेक्स बात करते हैं सूली टॉप सूली टॉप यहाँ सूली टॉप कह सकते हैं इसको नागलफ चोटी कह सकते या पीख कह सकते हैं इसको कौन सी नागलफ चोटी नेक्स बात करते हैं दोस्तों यहां पर कुछेला धुरा पीख कुचेला धुरा पी कहां पर है ये भी पिथोरा गड़ जनपदने इससे थे कुचेला धुरा पी उसके बाद बाद करते हैं बुर्फू धुरा बुर्फू धुरा पी ये सारी चोड़ें पी कहां पर हैं ये हैं आपके पिथोराकड जनपदने तो ध्यान रखना दोस्तों एक्जाम के देश्टी से काफ़ी इंपोर्टेंट है और एक्जाम में पूछी जाती है